Hi everyone, welcome to the channel. मैं हूं Aashi.
आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बिल्कुल नई तरीके के आलू मंचूरियन। ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। इसे बनाना भी आसान है और ये फटाफट बन भी जाते हैं। इसमें मेहनत बहुत कम लगती है, बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी बनते हैं। अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए आज की आलू मंचूरियन की रेसिपी शुरू करते हैं।
न्यू रेसिपीज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन पे भी ज़रूर क्लिक करें, उससे आपको मेरी वीडियोस के सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेंगे।
Aloo Manchurian बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे छिले हुए आलू ले लेंगे। तो मैंने आलू का छिलका पहले से निकाल दिया है और तीन मीडियम साइज़ के आलू ले लिए हैं। आलू को हम यहाँ पे ग्रेट कर लेंगे, तो आप यहाँ पे ग्रेटर का यूज़ करें और इसे इस तरह से घिस लें। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने ये मीडियम वाला ग्रेटर यूज़ किया है। इससे जो आलू के लच्छे निकलेंगे वो ना तो बहुत ज़्यादा मोटे होंगे और ना ही पतले। और यहाँ पे मैंने सारे आलू को अच्छे से घिस लिया है। तो यहाँ पे कच्चे आलू को हमें इस तरह से घिसना है। आलू हमारे तैयार हो गए हैं और आप देख ही सकते हैं इसमें से पानी भी काफ़ी ज़्यादा रिलीज़ हुआ है। तो इसका पानी हमें निकालना होगा। तो हम क्या करेंगे, इसे एक स्ट्रेनर पे इस तरह से निकाल देंगे सारे आलू को। तो सारे घिसे हुए आलू को इस तरह से छलनी पर निकाल दें और फिर इसका प्रेस करते हुए पानी निकाल देंगे। तो सारा पानी इस तरह से निकाल दें। पानी निकालना ज़रूरी है, नहीं तो बॉल इम्पॉसिबल हो जाएगा बनाना। और यहाँ पे सारा पानी मैंने अच्छे से निकाल दिया है। ये जो पानी है इसे हटा देते हैं और ये जो आलू के लच्छे हैं इसे हम बोल में निकाल देंगे एक। तो इसे हम बोल में निकालते हैं, इसे हटाते हैं। तो यहाँ पे सारे जो लच्छे हैं आलू के इसे हम निकाल देते हैं एक बोल में। और बोल में निकालने के बाद हम इसमें सारी चीज़ें ऐड करेंगे। अब सबसे पहले हम इसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच चिली फ्लेक्स। अगर आपके पास चिली फ्लेक्स नहीं है तो यहाँ पे लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। फिर हम इसमें डाल देंगे ब्लैक पेपर पाउडर, तो एक छोटा चम्मच यहाँ पे काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे। इसी के साथ हम डाल देंगे दो बड़े चम्मच मैदा। तो यहाँ पे मैदा का यूज़ करेंगे हम ताकि ये अच्छे से बाइंड हो। और फिर हम इसमें डाल देंगे दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर डालना ज़रूरी है, इसी से जो हमारे मंचूरियन के बॉल्स है वो क्रिस्पी बनेंगे। तो यहाँ पे हमने सारी चीज़ें ऐड कर दी हैं। नमक हमने अभी नहीं डाला है, वो बाद में डालेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे हाथों को हमें हल्के हल्के ही चलाना है, इसमें हल्के हाथों से ही इसे मिक्स करना है। अगर आप तेज़ हाथों से करेंगे तो इसमें से पानी रिलीज़ होने लगेगा। तो बस हल्के हाथों इसे मिक्स कर लें अच्छे से। अगर आप पहले से नमक डाल देंगे तो भी इसमें से काफ़ी पानी निकल आएगा। तो यहाँ पे आप देख ही सकते हैं, इसकी हम बॉल बना के देख लेते हैं कि बन रही है या नहीं। और यहाँ पे बॉल अच्छे से बन रही है। तो यहाँ पे हमारा जो मिक्सचर है वो रेडी हो गया है। उससे पहले हम इसमें नमक डाल देंगे। तो यहाँ पे आधा छोटा चम्मच या फिर स्वाद के अनुसार नमक डाल दें। और नमक डालने के बाद इसे बहुत ही हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। और नमक को हमें लास्ट में ही डालना है।
तो यहाँ पे हमने नमक भी डाल दिया है। अब हम इसके मंचूरियन बॉल बना लेंगे। तो हमारा ये मिक्सचर रेडी हो गया है। यहाँ पे मैंने तेल को पहले से गर्म करने के लिए रख दिया है। तेल अच्छे से गर्म हो गया है। फिर हम इसमें ये मंचूरियन बॉल्स डाल देंगे इस तरह से। तो आप देख ही सकते हैं ये आसानी से बन रहे हैं बिना किसी परेशानी के। तो यहाँ पे आप देख ही सकते हैं हमें इस तरह से मंचूरियन बॉल को गर्म तेल में डालना है। बस आप इसे इंस्टेंटली अपने हाथों से बनाते रहें बॉल की शेप में और इसे गर्म तेल में डायरेक्ट डाल दें। अगर आपसे गर्म तेल में ये मंचूरियन बॉल नहीं डल रही हो तो आप यहाँ पे स्पून से भी इसे डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने गैस को अब मीडियम कर दिया है। डालते वक्त बिल्कुल लो कर दिया था ताकि मैं आसानी से डाल पाऊँ। और फिर इसे मीडियम फ्लेम पर हमें इसे तलना है। इसे हाई फ्लेम पे बिल्कुल ना तलें, गैस को मीडियम रखें और इसे आराम से तल लें ताकि ये अंदर तक तलें। मंचूरियन बॉल्स तेल में डालने के बाद आप थोड़ा वेट करें, जब वो थोड़े स्ट्रांग हो जाएं फिर आप इस तरह से अलट पलट करते हुए इन्हें अच्छे से फ्राई करें। तो यहाँ पे आप देख ही सकते हैं मैंने गैस को मीडियम रखा है और इन्हें अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पर अगर आप इन्हें तलेंगे तो ये अंदर तक क्रिस्पी रहेंगे। अगर आप इसे हाई फ्लेम पे तलेंगे तो ये बाहर से तो क्रिस्पी हो जाएंगे और अंदर से कच्चे ही रह जाएंगे। तो इस बात का ध्यान रखें, हमें इन्हें मीडियम फ्लेम पर ही तलना है। और यहाँ पे हमारे मंचूरियन बॉल्स हो गए हैं तैयार। बस इतना ही हमें इन्हें फ्राई करना है, इससे ज़्यादा डार्क नहीं करें। फिर हम इसे प्लेट में निकाल देंगे। तो इन्हें निकाल देते हैं तेल से। और सेम यही प्रोसेस है, बाकी का मिक्सचर भी हम इसी तरह से तल के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे सारी मंचूरियन बॉल्स को हम निकाल देते हैं। तो यहाँ पे बॉल्स हमारे रेडी हो गए हैं। अब हम इनकी सॉस बनाएंगे। तो बॉल्स तैयार हैं, अब चलते हैं सॉस बनाने के प्रोसेस में। सबसे पहले हम यहाँ पे फ्राई पैन में एक बड़ा चम्मच तेल डाल देंगे और तेल को थोड़ा गर्म होने दें। फिर हम इसमें डाल देंगे ये सारी चीज़ें। तो मैंने यहाँ पे लहसुन, अदरक, हरी मिर्च, प्याज और ये शिमला मिर्च ली है। सबसे पहले हम ये अदरक डाल देंगे और लहसुन डाल देंगे। इसी के साथ हम हरी मिर्च भी डाल देंगे, तो साथ ही इसमें हरी मिर्च भी डाल दें। अदरक लहसुन को बारीक काटें और इसे हम कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे इसे थोड़ा सा हम फ्राई करेंगे, बहुत ज़्यादा इसे डार्क नहीं करना है। जैसे ही इनकी खुशबू आने लगेगी फिर हम इसमें प्याज डाल देंगे। तो क्यूब्स में कटी हुई प्याज डाल दें और साथ ही ये लंबे शेप में कटे हुए शिमला मिर्च डाल दें। तो यहाँ पे आप गैस को हाई कर दें और इसे हाई फ्लेम पे कुछ सेकंड के लिए हम फ्राई करेंगे। हमें बहुत ज़्यादा इन्हें फ्राई नहीं करना है, बहुत ही हल्का सा फ्राई करना है। बस इनका हल्का सा कच्चापन निकल जाए, इन्हें हमें सॉफ्ट नहीं करना है। तो यहाँ पे ये हल्के से फ्राई हो गए हैं। अब हम इसमें सारी चीज़ें डाल देंगे। तो यहाँ पे आप सॉसेस डालते हैं। तो सबसे पहले हम डाल देंगे विनेगर। तो एक बड़ा चम्मच मैंने वाइट विनेगर डाला है, एक बड़ा चम्मच यहाँ पे डार्क सोया सॉस डाल देंगे। इसी के साथ टोमेटो सॉस डाल देंगे एक बड़ा चम्मच।
साथ ही इसमें डाल देंगे रेड चिली सॉस। तो यहाँ पे एक छोटा चम्मच रेड चिली सॉस डाल देंगे। शेजवान चटनी डाल देंगे एक बड़ा चम्मच। तो जितनी भी सॉस आपके पास अवेलेबल है वो सारी यूज़ कर लें। साथ ही मैंने इसमें एक छोटा चम्मच डाल दी है ग्रीन चिली सॉस। फिर इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो सारी चीज़ें अच्छे से मिला दें। यहाँ पे सॉसेस वगैरह आप अपने पसंद से भी डाल सकते हैं, आपको कितनी ज़्यादा पसंद है कितनी कम, तो वो अपने टेस्ट के हिसाब से भी आप एडजस्ट कर सकते हैं, लेकिन ये मेज़रमेंट भी परफेक्ट है। फिर हम इसमें ये कॉर्नफ्लोर डाल देंगे। तो मैंने एक छोटा चम्मच कॉर्नफ्लोर लिया है कटोरी में। फिर इसमें ज़रा सा पानी डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो इसका बैटर बना लिया है स्मूथ सा। तो यहाँ पे कॉर्नफ्लोर के बैटर को पैन में डाल देंगे। तो ये सारी चीज़ें आपको फटाफट करनी है इंस्टेंटली ही। तो बस यहाँ पे कॉर्नफ्लोर का बैटर भी हमने डाल दिया है, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लास्ट में हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कॉर्नफ्लोर डालने के बाद ये थिक हो गई है ग्रेवी। फिर इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने आधा कप पानी डाल दिया है। गैस को हाई कर दें और इसमें उबाल आ जाने दें। तो इसे अच्छे से पहले मिला देते हैं। अभी हमने इसमें नमक नहीं डाला है तो ज़रा सा नमक डाल देंगे। तो नमक डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। नमक हमें बहुत कम डालना है क्योंकि सारे सॉसेस में नमक होता है पहले से ही। तो यहाँ पे इसे अच्छे से मिला देने के बाद आप देख सकते हैं इसमें उबाल आ गया है और उबाल जैसे आ जाएगा तो आप यहाँ पे गैस को ऑफ कर दें। और गैस को ऑफ करने के बाद ही इसमें हम सारे मंचूरियन बॉल्स डाल देंगे। तो ये प्रोसेस आपको बहुत ही जल्दी करना है। आपको अगर सर्व करना है तभी मंचूरियन बॉल डालें, नहीं तो सॉस और मंचूरियन बॉल्स बना के पहले से रख दें और जब आपको सर्व करना हो तब इनको एक साथ मिलाएं। अगर आप मंचूरियन बॉल्स को पहले ही सॉस में मिला के रख देंगे और बाद में खाएंगे तो ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएंगे, क्रिस्पी नहीं रहेंगे। तो इस बात का ध्यान रखें। और यहाँ पे हमारे आलू मंचूरियन रेडी हो गए हैं, इसे हम सर्व कर लेते हैं। और आप देख ही सकते हैं हमारे आलू मंचूरियन बॉल्स कितने ज़्यादा टेस्टी लग रहे हैं। मस्ट ट्राई रेसिपी है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। आपके घर में जो चीज़ें अवेलेबल है आप उससे बनाएं और जो चीज़ नहीं है आप चाहें तो उसे स्किप भी कर सकते हैं। और यकीन मानिए ये आलू मंचूरियन बॉल्स आपको बहुत पसंद आएंगे। अगर आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।